Hello friends, welcome to my YouTube channel, exercise 13.5 से question number 3 करेंगे, a cuboidal vessel is 10 meter long and 8 meter wide, एक cuboid की shape का कोई भरतन है, जिसकी length 10 meter है और चोड़ाई उसकी 8 meter है, how height must it be made to hold 380 cubic meters of our liquid, तो इसकी height को कितना बनाया जाए, ताकि इसके अंदर 380 cubic meters liquid आ जाए, तो question के अंदर जो 380 meter cubic के न, ये आपको volume दे रखा है, और figure दे ही रखिये कि cuboidal vessel है, और length और breadth भी दे रखिये, simply आपको height निकालनी है, तो cuboidal vessel का जो volume है, ये 380 meter cube आपको दिया हुआ है, और किसी भी cuboid का volume होता है, length into breadth into height के बराबर, तो simply length into breadth into height बराबर 380 रख देंगे, और यहाँ से height की value हा जाएगी, length की जिगे लिखेंगे हम 10 meter, breadth की जिगे लिखेंगे 8 meter, और height को हम छोड़ देंगे as it is, is equal to 380, अब height मुझे निकालनी है, तो equation का rule है, जो चीज़ हमें चाहिए, उसको left कर देते हैं, छोड़ देते हैं, और जो उसके पास होती है, वो दूसरी तरफ चली जाती है, तो यहाँ पर 10 और 8, यह 380 के side में आ जाएंगे, 10 और 8 दोनों multiply में न, तो यह यहाँ आके divide में आ जाएंगे, यहाँ units मैं इसलिए लगा रहा हूँ, ताकि आप इसके अंदर ध्यान रखें, कि units का इसमें क्या importance है, अभी यहाँ पर 380 मीटर क्यूब है, यहाँ पर मीटर क्यूब यानि कि 3 बार मीटर है, और यह दो चीज़े जो नीचे आई हैं, इन में मीटर लगा हुआ है, तो 1 मीटर कटेगा, 1 मीटर से 1 मीटर कटेगा, तो height जो आएगी आपकी वो simple मीटर में आएगी, अभी solve करते हैं इसको, 0 से यह 0 कट गया, 38 को 8 से डिवाइड करते हैं, तो यह value आएगी 4.75, यही आपकी height है, question खतम, तो इस वीडम बस इतना ही, next questions के लिए मिलते हैं, फिर next